ओम हनुमंते नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको akshay tritiya से संबंधित जानकारी दूंगा। akshay tritiya पर बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। नौ राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। akshay tritiya के दिन आपको क्या उपाय करने हैं, क्या आप कार्य कर सकते हैं, ये संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। akshay tritiya का जो दिन है ये सबसे बड़ा दिन माना जा गया है। akshay tritiya के दिन आप जो भी उपाय करते हैं, दान पुण्य करते हैं, उसका अक्षय फल प्राप्त होता है। akshay tritiya के दिन दीपदान का विशेष महत्व होता है। जिनके भी प्रत्येक कार्य में रुकावट आ रही है, धन प्राप्ति नहीं हो पा रही, पुत्र प्राप्ति में रुकावट आ रही है, उनको हनुमान जी के सामने, भगवान शिव के सामने, भगवान कृष्ण के सामने दीपदान जरूर करना चाहिए। साथ ही माता लक्ष्मी के सामने दीपक जला करके श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। akshay tritiya के दिन जो व्यक्ति भगवान शिव का अभिषेक करते हैं, उनके कुंडली के सारे दोष दूर हो जाते हैं, उनके ग्रह उनके अनुकूल कार्य करते हैं और उनको वरदान मिलता है जो भी उनके मन में कामना है। भगवान शिव भोलेनाथ प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। आपको अवश्य ही अभिषेक करना चाहिए। इस दिन माता दुर्गा की पूजा की जाती है, माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है, जिससे जीवन में आ रही सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। इस दिन घर में कलश बना करके रखना चाहिए, उस पर स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं, घर के अंदर स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं, मंदिर में तिजोरी पर, घर के मेन दरवाजे पर हल्दी से स्वास्थ्य चिन्ह बनाना चाहिए। घर के अंदर पीली कौड़ी ला करके रखनी चाहिए, उन पर भी आप रोली के छींटे लगा करके पीले कपड़े में बांध करके तिजोरी में रखें। आज के दिन पितरों की पूजा का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति आज के दिन सोना चांदी खरीदते हैं उनके लिए भी शुभ माना गया है। भगवान शिव पर अपनी मनोकामना बोल करके जो व्यक्ति गंगा जल अर्पण करते हैं, तीन बेलपत्र चढ़ाते हैं, पीले पुष्प और मिठाई चढ़ाते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। इस दिन नौ राशियां बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। इस दिन आप दीपक जलाते समय उस दीपक के अंदर आपको एक टिक्की जो है कपूर की डाल देनी चाहिए और लौंग आपको जरूर डालना चाहिए। इससे आपको विशेष लाभ मिलेगा, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। मेष राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, कुंभ और मीन राशि, ये राशियां इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इनका योग बहुत ही अच्छा है। इस दिन हनुमान जी का दिन होने से और ज़्यादा योग बहुत शुभ है। इस दिन हनुमान जी का पूजा जरूर करनी चाहिए, चोला जरूर चढ़ाएं और साथ ही लाल मिठाई जो होती है, लाल, तो ये उपाय आपको करने हैं। ये उपाय बहुत ही चमत्कारी प्रभावशाली है, आपको अवश्य ही लाभ मिलेगा, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। श्री महालक्ष्मी नमः।